नेचुरली Glass Skin अचीव करनी है ना तो इस रेमेडी को ज़रूर प्रिपेयर करें। आपको ज़्यादा नहीं, बस दो मिनट इसे देना है और आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्राइटन, टाइटन और ब्यूटीफुल होने वाली है, साथ ही Glowing भी। स्किन में चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, अगर आप मॉर्निंग में उठ करके इस फेस पैक को सिर्फ दो मिनट देते हैं ना तो आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाली है और साथ ही आपकी स्किन के प्रॉब्लम भी ईजिली सॉल्व होने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं कि इसे कैसे प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए आपको प्रॉपर वीडियो देखना होगा। सारी स्किन की प्रॉब्लम ये ईजिली सॉल्व करता है। ऑल स्किन टाइप के लिए क्राफ्टेड किया गया है। सारे इंग्रेडिएंट नेचुरल हैं जो आपके किचन में अवेलेबल है, तो ये इसमें आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं लगने वाला है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे प्रिपेयर करना है।
सो आप
आपको आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो मैं शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो अभी अभी फटाफट से कर लीजिए। तो इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए, ये Glass Skin face pack को प्रिपेयर करने के लिए आपको सबसे पहला इंग्रेडिएंट लेना है, वो है बेसन यानी ग्राम फ्लोर। ये हमारे स्किन से डेड सेल्स को रिमूव करता है, साथ ही हमारे स्किन पे अगर बहुत ज़्यादा मैल जमा है या हमारी स्किन बहुत ज़्यादा झावली हो चुकी है तो इसे ये ब्राइटन करने की कैपेसिटी रखता है। साथ ही इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं जो एक्नेस को हील करने की कैपेसिटी रखता है। सो, आपको लेना है वन टेबल स्पून ऑफ बेसन यानी ग्राम फ्लोर। सेकेंड इंग्रेडिएंट मैं यूज़ कर रही हूँ वो है yogurt यानी दही। मैंने इसमें से वाटर निकाल लिया है, yogurt में दही में से वाटर छान लिया है। सिर्फ हमें क्रीम चाहिए तो आपको उसका वाटर अलग कर लेना है। मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली जानती है कि हमारे yogurt में यानी दही में बहुत ज़्यादा लैक्टिक एसिड्स पाए जाते हैं जो हमारे स्किन को ब्राइटन करते हैं, टैनिंग को रिमूव करते हैं, हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करते हैं, अंदर से सॉफ्ट सपल बनाते हैं ताकि हमारे स्किन अंदर से Glowing दिख सके और बाहर से भी। तो आपने लेना है एक चम्मच भर करके yogurt यानी दही। अब पिंच ऑफ कस्तूरी हल्दी लेना है, वाइल्ड हल्दी जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में। आपको घर की हल्दी बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है। अगर आप घर की हल्दी यूज़ करेंगे ना तो आपकी स्किन पे अगर छोटे मोटे भी एक्ने हैं या पिंपल है तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि उसमें केमिकल मिला होता है। साथ ही आपकी स्किन बहुत ज़्यादा जल जाएगी, काली हो जाएगी। तो मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि आप वाइल्ड हल्दी यानी कस्तूरी हल्दी का एप्लीकेशन करें। तो यहाँ पर पिंच ऑफ कस्तूरी हल्दी लेना है। ये हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइटन करता है। इसमें बहुत सारे एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं जो एक्ने से फाइट करते हैं। इसके बाद हमें लेना है हनी यानी शहद। आपको शहद half spoon, half table spoon use करना है। इसमें बहुत सारे आयरन पाए जाते हैं जो हमारे स्किन को अंदर से सॉफ्टन करते हैं, ब्राइटन करते हैं, हमारे स्किन के को मॉइस्चराइज करते हैं। इससे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। ये एक थिक सा पेस्ट आपको अचीव हो जाएगा और ये हमारा बन के दो मिनट में बन के तैयार है Instant glowing face pack, जो आपको बिल्कुल बाथ लेने से दो मिनट पहले करना है।
10 से 15 मिनट अपने स्किन पे रखना है और इसको वॉश आउट करना है। लगातार आप सात दिन करके देखिए, आपकी स्किन अगर Glowing स्किन में चेंज नहीं हुई ना तो मैं दावा करती हूँ कि मेरे चैनल को बिल्कुल अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये आपके स्किन को बहुत ज़्यादा अंदर से डीप डीपली जो कहते हैं ना, डीपली क्लीन करता है। साथ ही इसमें सारे इंग्रेडिएंट जो है ना बहुत पावरफुल है, सिंगल ही बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि ये ईज़िली आपकी स्किन पे ब्लेंड हो जाए। ये हर दिन आपको मॉर्निंग में बाथ लेने से पहले करना है। दो मिनट में ये प्रिपेयर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है। अपने स्किन को क्लीन करके इसका एप्लीकेशन आपको अपने स्किन के लिए करना है। अगर आप टू बी ब्राइड है ना तो ये फेस पैक तो आपको एक महीना पहले बिल्कुल स्टार्ट कर देना चाहिए, तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइटन दिखने वाली है। इसका एप्लीकेशन करने से पहले आपको अपने स्किन को प्रॉपर क्लीन करना होगा। फेस वॉश अगर आपने मेकअप मेकअप वेयर किया है तो आपने अपने फेस को पहले क्लीन करना होगा फेस वॉश से। अगर आपने मेकअप वेयर नहीं किया है तो आप क्लींजिंग यूज़ कर सकते हैं, क्लींजिंग मिल्क यूज़ कर सकते हैं अपने स्किन को क्लीन करने के लिए, वो बेस्ट ऑप्शन है। उसके बाद आपको अपने हैंड की हेल्प से पूरे फेस में आपका जहाँ जहाँ डार्कर एरिया है वहाँ स्पेशली आपको भर भर के लगा लेना है। आप इसे अंडर आइज़ में भी लगा सकते हैं, बट दो से तीन मिनट के बाद उसे आप बिल्कुल क्लीन कर लेंगे। फेस से पहले आपको अंडर आइज़ में हटा लेना है, क्योंकि जब उसे सूखने नहीं देना है, क्योंकि वहाँ क्रैक्स आ सकते हैं। वो बहुत ज़्यादा स्किन वहाँ पे पतला होता है, हमारी यूट्यूब फैमिली जानती है कि बहुत सेंसिटिव जगह है वो। तो आपने अगर अगर आपको अंडर आइज़ में बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हैं तो वहाँ पे आप अप्लाई कर लें, मगर आप दो मिनट रखने के बाद उसे उस एरिया से उसे हटा दें। और फेस में आपको पंद्रह मिनट रखना है, उसके बाद आपको बाथ ले लेना है। अगर आप लगातार इसे सेवन डेज़ करते हैं ना, आपकी स्किन में इतने ज़्यादा चेंजेस आने लगेंगे ना कि आपने कहना है कि भाई ये तो मैं प्रॉपर यूज़ करने वाली हूँ हमेशा के लिए। ये सारे इंग्रेडिएंट बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आपकी स्किन के लिए। इसे आपको पूरे एरिया में अप्लाई करना है। ये टैनिंग से भी आपको बहुत ज़्यादा, अगर आपको टैनिंग हो रखी है, यूवी डैमेज हो रखा है, तो इसे भी ये ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये आपकी स्किन को बिल्कुल ग्लास वो वाला ग्लास वाला स्किन जो कहते हैं ना, जिससे रिफ्लेक्ट पड़ने पे आपकी स्किन बिल्कुल चमक उठे, वो वाला ग्लो देने वाली है। और ये Instant glow face pack है जो आपको ईजिली घर पे बैठे ज़ीरो इन्वेस्टमेंट में मिलने वाला है। तो आपने इसी तरीके से अप्लाई कर लेना है। सारे एज ग्रुप के इसे अप्लाई कर सकते हैं, डजेंट मैटर आप किस एज ग्रुप में आते हैं, बच्चे, बूढ़े, बड़े, सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह मिनट रखने के बाद आपको इसे वॉश आउट कर लेना है। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोशी होने वाली है, बहुत ज़्यादा Glowing होने वाली है। सो वीडियो अच्छी लग रही होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इसके बाद आपको पंद्रह मिनट के बाद आपको इसे वॉश आउट करके हटा देना है। जब आप हटाइएगा ना तो आपकी स्किन इतनी Glowing हो जाएगी, आपको इतना मॉइस्चराइज लगा मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे yogurt यानी दही का यूज़ किया है जिसमें मॉइस्चराइजिंग लेवल बहुत ज़्यादा होता है। ये हमारे स्किन को अंदर से डीपली नेचुरली मॉइस्चराइज़ करता है।
एक टॉवल की हेल्प से आपको पूरी स्किन को क्लीन कर लेना है और इस मैजिक के बाद आपको मुझे भूलना नहीं है, आपने मुझे आकर हॉनेस्ट रिव्यू अपना शेयर करना है कि आपको इस फेस पैक से क्या क्या आपके स्किन में चेंजेस आए हैं। कमेंट के थ्रू आप अपना जो भी व्यू है मुझसे शेयर कर सकते हैं, मुझे कमेंट ज़रूर करिए। मुझे जिसका कमेंट पसंद आएगा मैं उसे कम्युनिटी पोस्ट में ज़रूर शेयर करती हूँ। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने बड़ों का ख्याल रखें और अपने स्किन का तो बिल्कुल ख्याल रखें। इसके बाद अगर आप चाहें तो मॉइस्चराइज़र लगा सकती हैं। मेरी ड्राई स्किन है, इस वजह से मैं यहाँ पे मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। आपको हल्के आ, कोई भी आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करिए, मैं यहाँ पे DIY moisturiser use कर रही हूँ। मैंने अपने चैनल पे बहुत सारे मॉइस्चराइज़र बता रखे हैं, क्रीम बता रखे हैं, तो आप बिल्कुल जाके विज़िट कर सकती हैं और देख सकती हैं। इसे आपको अपने फेस में लगा लेना है, दो मिनट का मसाज ले लेना है। बात के बाद आपको मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है। आपकी स्किन ना अंदर से glowing होने वाली है और आपने कहना है भाई वाह, मज़ा आ गया। तो इसी तरीके से इसका एप्लीकेशन करें और इसी तरीके से एग्जीक्यूट करें और अपना हॉनेस्ट रिव्यू आके मुझे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अपने स्किन का बिल्कुल ख्याल रखें। आपने यहाँ पे मॉइस्चराइज़र जब भी अप्लाई करना है, दो से तीन मिनट का मसाज लेना है। ये हमारे ब्लड सर्कुलेशन को रेगुलेट करती है और ब्राइटनिंग की, हमारे स्किन पे अगर ब्राइटनिंग आप नहीं है, बहुत स्किन काली पड़ चुकी है, तो इसमें भी ये हेल्पफुल है, आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ब्राइटन करती है। सो, गर्मियों में आप अपने स्किन को इसी तरीके से प्रेप कर सकते हैं, इसी तरीके से glowing बना सकते हैं। सो, यहाँ पे मैंने कोई मेकअप वेयर नहीं किया है, मेरी जो नेचुरल स्किन है मैं वो बिल्कुल एक्सप्लोर कर रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि मेरे सारे यूट्यूब फैमिली भी अपने रियल स्किन को एक्सप्लोर करे बिल्कुल इसी तरीके से।
सो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने बड़ों का ख्याल रखें और अपने स्किन का तो बिल्कुल ख्याल रखें। Bye, take care.